यह है हमारा Micro Economics 11 Standard का वीडियो और हम डिसकस कर रहे हैं Chapter Demand इससे पहले दो Demand की वीडियोज आच चुकी हैं जिसमें फर्स्ट वीडियो में हमने एक Basic Outline Structure किया Demand का सेकंड वीडियो में हमने Law of Demand को Explode किया इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यह जो Demand कर्व हम बना कर आएं अभी तक क्या इसमें किसी भी प्रकार की Movement या Shift देखने को मिल सकता है अगर हां तो कैसे क्या क्या Conditions होंगी जब हमारा Demand कर्व Movement या Shift श्रू करता है तो वो समझने की कोशिश करेंगे ज़्यादा Complex नहीं है अगर अभी तक हमें Demand समझ में आ रहा है तो यहां पर हमें तो बस उसे Practically Graph में उस Behavior को ही Plot करना है आया ना अच्छा तो क्या बात होगी सबसे पहले कि जो Demand कर्व है वो बदलेगा किस वज़ा से दो वज़ा से या तो आपकी Demand ही बदल जा है या फिर आपकी Quantity Demanded में कोई भी फरक आता है तब भी आप Demand कर्व में Movement देखते हैं कैसे क्या लिखा है कि Change in Quantity Demanded and Change in Demand ये दो चीज़ें हैं जिसकी वज़ा से Movement along the Demand कर्व हो देखो ये चीज़ समझने के लिए हमें बेसिकली समझना है कि Movement का क्या मतलब है और Shift का क्या मतलब है तो अगर मैं यहाँ एक Simple मेले क्या करूं हमें काम करते है Demand कर्व ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पर क्या है यह हमारा Demand कर्व है ऐसा हमारा कुछ Demand कर्व दिखता है हाया ना बोलो हम मान लेते 100 Quantities Demand हो रही है जब Price 10 है यहाँ पर हमारे Price है और यहाँ पर हमारी Quantity Demand है ओके जी आच्छा क्या बत हो रही है कि Price 10 है तो 100 Quantity Demand हो रही है प्राइस कम हो गया प्राइस कम हो गया 5 हो गया आया ना हमें पता है कि जब Price गिरता है quantity Demand क्या करती है इंक्रीज कर जाती है तो वह 100 से बढ़कर 200 यह हमने क्या बना लिए अपना Simple सा Demand कर्व दिमांड कर लिए अब दिमांड कर्व के जब हम Shift या Moment की बात करते तो देखो Shift या Moment कैसे आ सकता Shift के कब होता है कोई भी कर्व जब यहाद तो यह जो आपकी लाइन है यह आगे चली जाए कुछ ऐसे या फिर यही लाइन यह जो वाइट आपको लाइन दिख रही आपकी Demand की जो लाइन है यह क्या आ जाए पीच या जाए इसका मतलब क्या होगा कि आपकी जो Demand है वो गिर गई है Upward Moment का मतलब क्या होगा कि Demand आपकी बढ़ गई अब बढ़ गई है घट गई से मतलब क्या मतलब अगर प्राइस टेन है पहले कितनी कॉंटेटी मांग रहे थे आप सो अब प्राइजस टेन ही है लेकिन कितनी कॉंटेटी मांग रहे हो वो लोग इसको बात समझ में आरे देखो फिल्ड रो करते हैं यह समझ के जाने आज अपने को इस लेक्चर में कि बात क्या हो रही है बात हो रही है कि जब भी आपका demand curve कुछ ऐसा दिखेगा जब आप 10 रुपीज में 100 quantity माग रहे हैं किसी वज़ा से आपका जो curve है वो आगे shift कर जाता है इस बात का मतलब है कि prices में कोई भी change नहीं आया है prices उतने ही है 10 रुपे का 10 रुपे ही है पर 10 रुपे में अब आप कितनी quantity माग रहे हो जादा quantity माग रहे है बोलो कुछ-कुछ बात समझ में आई हाया ना क्या हो रहा है आपे prices सेम रहने के बावजूद भी अगर आपकी quantity demanded भढ जाए या फिर घट जाए prices दस ही हैं लेकिन अब कितनी quantity माग रहे हो घट जाए या भढ जाए same price पे quantity demanded उस case में हमारा demand curve shift कर जाता है आगे को या फिर पीछे बोलो बात समझ में आई हाया ना यह हमें क्या दिखा रहा है कि demand curve shift कम करेगा बोलो बात समझ में आई अच्छा फिर movement क्या दिखाएगा movement से क्या मतलब है demand curve की जो movement की बात हो रही है उसमें क्या बात करना चाहरे है उसमें वो हमें simple सी बात कह रहे है कुछ ज़्यादा बात नहीं कह रहे हैं क्या बोल रहे हैं कि अगर prices 10 होंगे तो क्या कर रहे हो quantity कितनी मांग रहे हो मान लो अब quantity मांग रहे हो 100 आया ना लेकिन अगर prices घटे prices घट गए तो quantity कितनी मांग रहे हो बोलो बात समझ में ज़्यादा मांग रहे हो quantity याने कि a point to b point आप क्या कर गए हो move कर गए हो जब आपके prices क्या हो गए है गिर गए है prices के गिरने की वज़े से आप demand curve का क्या देखते हो movement देखते हो demand curve नहीं move करता आप move करते हो demand curve के उपर नीचे उपर नीचे बोलो बात समझ में अगर आपके prices बढ़ जाते है बोलो अगर prices हमारे बढ़ जाते है तो quantity demanded क्या हो जाती और reduce हो जाती हो आप उसी demand curve के उपर लेकिन आप क्या कर गए a point से c point पर move कर गए जिसकी वज़े से आपकी demand क्या हो गई श्रिंक हो गई कम हो गई prices में गए demand इसको हम क्या बोलते है movement along the demand curve hopefully बात कुछ-कुछ समझ में अर गया है चलो फिर इसे quickly एक बार wrap-up करके put up कर दे movement along the demand curve क्या क्या रहा है कि यह हमारा demand curve है यहां पे various points है जितने prices high होंगे उतनी आपकी quantity demanded क्या होगी कम होगी जितने prices गिरते जाएंगे आपकी quantity demanded क्या करेगी increase करती जाएगी जब आप higher price to lower price move करते हो कम quantity to जादा quantity move करते हो इसको बोला जाता है extraction sorry extension of demand extraction movie दिवांग में आ गई क्या हम कहते हैं से extension extend हो जाती है demand बढ़ जाती है बोलो बात समझ में आई अच्छा अगर इसको opposite हो जाए पहले prices थे कम अब prices बढ़ गए है याने कि आप नीचे से उपर की तरफ move कर गए हो बोलो बात समझ में आई आने कि quantity क्या हो जाएगी कम हो जाएगी इसको हम बोलते जब shrink हो रही है quantity contraction of demand बोलो movement वाली बात बिल्कुल समझ में आ रहे हैं हाया ना जब shift आएगा prices same ही रहेंगे लेकिन फिर भी हमारी quantity demanded क्या करेगी increase कर जाएगी इसको हम क्या बोलेंगे outward shift in demand या फिर हम इसे क्या बोल सकते कि आपकी demand increase कर गई है अगर यही चीज backward movement हो यही चीज क्या हो backward movement हो price same है पर फिर भी quantity demanded क्या कर यह पहले से reduce कर गई है इसे हम कहते है decrease in demand या फिर inward shift of demand कर बोलो बात समझ में आ गई हाया ना examples देखने के लिए बिल्कुल तयार हो एक basic outlook हमने develop कर लिया सारी बात का हाया ना तो चलो अब देखते कि extension and contraction होगा कैसे है अब आप यह simple ही बता सकते मेरे पास यह already क्या है demand curve draw हुए हुए है आप भी चाहिए अपनी copy pen लेके बैट जाओ साथ साथ ड्रॉ करो extension में movement ऐसे होगा या ऐसे होगा यह बताना अपने बोलो बात समझ में आ रहे है कि बताना क्या है extension and contraction of demand curve सबसे पहले आपको बताना है कि extension फिर से extension किस केस में हो रहा है बढ़ेगी अगर demand तो हम नीचे की तरफ move करेंगे कि उपर की तरफ move करेंगे हम move करेंगे नीचे की तरफ contraction में क्या होगा बो लो किसको बात समझ में आ रहे है हाę ना बोलो किसको बात समझ में आ रिए पेपर में अगर पूछ लिया extraction और contraction में फरक बता आओ बता दो गे distinction में क्या होगए आप की demand बढ़ेगी contraction में क्या होगा आपकी demand गटेली, बोलो बात समझ में आ गई हाया ना, चलो shift देखने के लिए तयार है increase and decrease in demand curve कैसे होगा बताओ, सबसे पहले increase बताओ, इस demand curve पे show करो, कि increase कैसे होगा हमारा demand curve अगर बढ़ा है तो उदर जाएगा कि इधर आएगा इधर आएगा, क्योंकि same price पे अब पहले से जादा quantity demand हो रही है बोलो बात समझ में आ गई हाया ना, अगर हमें decrease दिखाना ओ demand में तो क्या होगा backward shift आ जाएगा, यानि कि पहले quantity demanded इतनी थी अब इसी price पे quantity demanded क्या हो गई है, reduce हो गई बोलो बात समझ में आ गई हाया ना, हाया ना तो basically जब भी हम shift या movement की बात करते हैं movement में हम क्या बोलते हैं कि quantity demanded बदल रही है लेकिन shift में हम क्या बोलते हैं कि हमारा पूरा का पूरा demand ही बदल गई पूरा का पूरा जो demand का schedule है वो ही change हो गया है क्योंकि अब same prices पे हम different quantities purchase कर रहे हैं हम पहले कुछ और quantity purchase कर रहे थे अब हम कुछ और तो हमारा overall demand ही change हो गया क्योंकि demand किसे बनेगा सारी quantity demanded को जोड की क्या बनेगा हमारा demand बनेगा and तो सारा का सारे ही क्या हो गया change हो गया है जब हम shift की बात कर बोलोगे इसको बात समझ प्यारी क्याने कि अगर हमारी teacher हमसे question पूछ लेती है paper में कि भई बताओ shift किस case में होता और movement किस case में होता तो हम बताएंगे कि देखो हमारा demand curve shift कर जाता है जब demand बदलती है लेकिन अगर सिफ quantity demanded बदल रही है तो हमारा demand curve along the line ही उपर नीचे उपर नीचे move करता रहता है क्योंकि prices prices के against जो quantity होती है उन में कोई बदलाव नहीं आता उस price के against आप उतनी ही quantity demand कर लो shift में क्या होता है आप उसी price के against एक अलग quantity demand करने लग जाएंगे बोलो बात समझ में आ गई हाया ना, hopefully clear हो गया चालो अब हम देखने के लिए तयार है कि different cases में हमारा demand curve कैसे shift करेगा यह सारी चीज़े पढ़कर आयो अब आपको बता पाना चाहिए आपको मतलब आप मुझे बता पाओ कि क्या effect पढ़ेगा demand curve पे जब हम पढ़ रहे हैं cross price effect substitute goods का क्या effect पढ़ेगा और complementary goods का क्या effect पढ़ेगा बोलो बात समझ में आ गई हाया ना, आपको क्या बताना है सबसे पहले substitute goods देख रहे है substitute goods कौन सी होती थी जिन goods आपकी एक तरीके से competition या replacement है, अगर मुझे coffee नहीं मिली तो मुझे चाय भी चलेगी तो चाय और coffee मेरे लिए substitute goods हो जाते है आया ना, तो यहाँ पर हम क्या notice कर रहे है, कि जो price of substitute goods है, वो increase कर गया है, याने कि अगर मैं coffee की demand study कर रही है किसकी demand study कर रही हूँ let's say मेरे substitute goods क्या है coffee and tea बोलो बात समझ में आ रही है कभी भी question solve करना है, कभी भी graph draw करना है, simple चीज क्या है कुछ न कुछ example सोच लो relationship establish करना बहत आसान हो बोलो बात समझ में आ रही है तो मैं किसकी study कर रही हूँ, मैं study कर रही हूँ coffee की बोलो बात समझ में आ गई तो मैं क्या पढ़ रही हू, increase in price of substitute good, substitute good क्या है, चाए चाए के prices बढ़ गए है, हाया न तो चाए की demand क्या होने वाली है, गटने वाली है हाया न, substitute goods है जो लोग चाए की demand गटाएंगे, वो अब क्या मांगेंगे coffee मांगेंगे, हाया न coffee की demand क्या होने वाली है increase होने वाली है मतलब मैंने coffee के prices में कोई change ने किया Prices उतने ही है Prices अगर 10 रुपे थे तो 10 रुपे ही है लेकिन 10 रुपे पे पहले 5 लोग मांग रहे थे coffee अब कितने मांग रहे है 10 लोग coffee मांग रहे है तो मेरा demand curve कहां shift करेगा forward shift कर जाए अगर मेरा substitute good का price decrease कर गया याने कि चाए सस्ती हो गई है चाए का price जो था बोलोग इसको बात समझ में आरी है तो चाए की demand क्या होने वाली है जादा होने वाली है याने कि मेरे customers ही तो उदर जाएंगे मैं coffee study कर रहे हूं मेरे customers ही तो उदर जाएंगे हाया ना तो coffee की demand क्या होने वाली है कम होने वाली है मतलब same price पे ही अब लोग कम coffee खरी देंगे तो demand curve क्या करेगा backward shift करेगा बुलवात समझ में आ गई हाया ना next क्या relation देख रहे हैं अब हम देख रहे हैं income effect से पहले हम देख रहे complimentary goods का क्या फरक पड़ेगा complimentary goods के prices में change आने की विज़े से demand curve कैसा behavior दिखाएगा क्या shift लेगा बोलो बात समझ में आ रही है हाया ना complimentary goods होते कौन से थे complimentary goods वो goods होते थे जो एक दूसरे के साथ जाते थे bread और butter पेस्ट्री और coffee जो चीज़े लोग साथ साथ में उसकरते है petrol और car बोलो बात समझ में आ रही है क्या हो रहा है increase in price of complimentary goods हमने क्या approach उठाए कि example उठाओ bread butter उठा ले आया ना अच्छा bread butter उठा लिए अब define करो कि आप study किस चीज़ की कर रही है increase in price of complimentary goods यानि bread का price बढ़ गया bread का price बढ़ा तो bread की demand क्या होने वाली है घटने वाली है हाँ या ना bread की quantity demanded क्या कर जाएगी decrease कर जाएगी याने कि अगर लोग bread कम खरीदेंगे तो butter भी कम खरीदेंगे मेरी demand भी क्या करेगी reduce करेगी मैंने अपने prices में कोई change नहीं किया लेकिन पहले 10 रुपे में लोग 2 butter खरीद रहे थे अब 10 रुपे में लोग एक ही butter खरीदते वो लोग इसको बात समझ में आरे कैसे establish करने समझ आ रहा है कि attempt क्या को होना चाहिए हमें in questions को इस topic को समझने का बोलो decrease in price of complimentary good bread का price क्या हो गया decrease कर गया bread की demand quantity demanded क्या करेगी increase करेगी लोग अगर bread ज़्यादा खरीदेंगे तो butter भी ज़्यादा खरीदेंगे same price पे अब मैं पहले से ज़्यादा quantity बेच पा रहे है बोलो किसको बात समझ में आ रही है आया ना clear हो रही है हमको ये बात बोलो next हम क्या पढ़ रहे है income affect यानि की relationship between income and demand अच्छा अगर थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो income और demand के बीच में कैसा relation अगर आपकी income बढ़ जाया पहले 100 रुपए कमा रहे थे अब आप 200 रुपए कमाने लगे तो आपके demand बेटर होगी या कम होजाएगी बेटर होगी बढ़ा होगे, खर्चा बढ़ा होगे हाया ना तो हमें समझ आ रहे है कि income और demand के बीच में एक direct relation होगा हाया ना लेकिन जो हम ये demand कर रहे हो जो goods आप की demand create कर रहे हो market में दो types की होगी normal goods और एक gift fund goods normal goods क्या होगी जो आप normal quality goods अपनी जिन्दगे में यूज कर gift fund goods क्या होती है जो बहुत ही low quality goods हम अपनी day to day life में यूज कर कैसे समझ सकते हैं इसको कि ये अलग कैसे हो जाती है normal goods से कि कही बार जैसे sunday markets लगती है या फिर weekend markets लगती है या फिर weekday markets भी लगती है कई कई जगाओं में societies में वहाँ पर generally क्या होता है काफी सस्ते दामों में चीजें मिलती है उन सस्ते दामों का generally कारण क्या होता है कि quality काफी low होती है आया न तो अगर आपकी income better हो जाएगी तो ऐसी low quality goods अब जादा खरीदो गया कम खरीदो इमाग लगाओं जैसे कि अगर हम एक normal household बिल्कुल हम घरों में breakdown करके समझते हैं शीज को कि normal household की बात करें आपके मेरे घरों पर डाले यूज होती है हाँ या ना अभी हम एक normal quality डाल को use कर लें लेकिन अगर हमारे घरवालों की साल रही है जो भी income source है वो almost double, triple चारगुना हो जाए हमारे घर पे बातचीर कैसे होगी अरे वो organic डाले लेके आओ न ये वली डाले अच्छी quality की नहीं होती बोलोगे इसको बात समझ में आरे हैं ऐसी goods जो basically इन goods की demand बढ़ाने की जगा क्या कर देंगे? घटा देंगे हम इने use करना छोड़ देंगे, हम shift कर जाएंगे normal goods की तरफ, better quality goods की तरफ, बोलोगे इसको कुछ-कुछ बात समझ में आया ना gift one goods का मतलब समझ में है तो अब आप इसका behavior भी बता सकते हो एक चीज हम notice क्या कर रहे है, जो graphs दिये गए है, जब भी हम relationship study कर रहे है हम actually study कर रहे है कि जिसे income के relation की बात की तो income के साथ मैं quantity demanded plot नी कर रहे है मैं prices के साथ ही अपना जो normal demand curve हम draw करते हैं जो हम law of demand, theory of demand सारा कुछ समझ क्या हैं, उसके हिसाब तो यह नहीं सोचना है कि direct relation है, तो उपर क्यों नहीं slope कर रहा है, क्योंकि मैं income के साथ plotting नहीं कर रहे हूँ, मैं plotting price के साथ ही कर रहे हूँ, quantity demanded बोलो कुछ बात समझ में आ रही है हाया ना, अच्छा तो अब हमें दिमाग लगाना है कि normal goods के साथ income का कैसा effect पड़ेगा और different goods पे income का, कैसा effect पड़ेगा हाया ना, अगर तो income हमारी increase हुई है income क्या हो गई है, increase हो गई economics में हम इसे y से denote करते है हमारी income को, income हो गई है increase, तो आप goods ज़ादा demand करोगे या कम demand करोगे, बोलो आप goods ज़ादा demand करोगे, तो same price पे अब आप ज़ादा चीजे खरीद पाओगे, पहले आप 4 units खरीद पा रहे थे, अब आप 6 units खरीद पाओगे, बोलोगे इसको बात समझ मेरे, लेकिन अगर आपकी income better हुई तो different goods को आप purchase करना बंद कर दोगे, कम कर दोगे, आप क्या बोलोगे पहले आप कर रहे थे, समझ लो दो quantities, अब आप कितनी घर रहे हो, एक कर आप बोल रहे हो कि नहीं यार, वो better quality goods खरीए, ये नहीं घरीटे है, बोलोगे इसको बात समझ मेरे, हाया ना, तो income का impact क्या पड़ेगा, negative पड़ेगा, gift one goods के उपड़ेगा, अच्छा, अगर हमारी जो income है, वो decrease कर जाए, किसी वज़ा से हमारा demotion हो गया, अब पैसे कम मिल रहे हैं, फिर क्या होगा, हम जितनी goods पहले खरीद पा रहे थे, अब उतनी goods खरीद, नहीं पाएंगे, हाया ना, तो same price होने के बावजूद भी हम कम goods खरीदेंगे, बोलो बात समझ में आई, demand curve क्या करेगा, decrease कर जाएगा, inward shift कर जाएगा, gift one goods का क्या होगा, अगर income और कम होगा, तो आपको सस्ती goods, low quality goods और जादा खरीद नहीं पाएंगे, बोलो इसको बात समझ में आई, आया तो same price पे आप पहले से जादा quantity क्या करने लगोगे, purchase कर, तो कि आपकी income उतनी अच्छी नहीं है, कि आप बढ़िया goods करेंगे, तो आप gift one goods करेंगे, बोलो बात समझ में आई, आया ना, अच्छा, यह जो gift one goods है न, इसको एक नाम दिया जाता है, gift one paradox, gift one paradox हमें यही situation समझाने की कोशिश करता है, कि जैसे-जैसे हमारी income better होती है, वैसे-वैसे हम क्या करते हैं, चीजों को जादा खरीते हैं, लेकिन gift one goods के case में इसा नहीं होता, paradox शब्द वहीं यूज होता है, जहां पे हम दिखाना चाहते हैं, कि normally जैसी चीजे होती हैं, वैसा behavior नहीं हो रहा है, उस situation को हम paradox बोल देते हैं, right, तो gift one goods में normal goods, जो भी हम अपनी day-to-day life में यूज करते हैं, उनके जैसा behavior नहीं show हो रहा, उनके जैसे prices अगर बढ़ते हैं gift one goods के, तो लोग इन्हें जादा purchase कर ली लगते हैं, prices अगर घट जाते हैं, तो लोग सोचते हैं, इतना सस्ता, यह तो बहुत ही जादा cheap quality होगा, यह नहीं खरीदते हैं, तो जो normal demand के जितने भी behavior है, वो gift one goods पे नहीं लगते हैं, इसी वज़ा से इसको एक नाम दिया जाता है gift one paradox का, gift one एक economist था जिसने यह चीज़े identify की थी basically, कि कुछ goods, low quality goods ऐसी होंगी, जहाँ पे demand की theories apply नहीं, बोलो कि इसको बात समझ में आ रही है, थोड़ा सा हम बहार जाके हमने extra बात कर ली, पर हमें चीज़ clear हो गई, हाया ना कि income का क्या fit दिखेगा, अब हम बात करेंगे कि taste and preferences का क्या impact दिखेगा, हाँ, याने कि देखो, हमने क्या बोला था, कि जब law of demand पढ़ रहे थे, बोला था, कि सब चीज़ों को constant मान लो, अब हम क्या कर रहे हैं, उन सब चीज़ों का effect भी क्या कर रहे हैं, study कर रहे हैं, कि demand पर कैसा effect पढ़े है, बोलो बात समझ में आ रहे है, देखे impact क्या होगा, हाया न, अगर हम कहें कि taste and preferences में एक favorable change है, क्या है, एक favorable change है, जैसे कि मैं सर्दियों के कपड़े बेचती हूँ, हाया न, अभी सर्दियों का मौसम आने वाला है, तो मेरी बिक्री बढ़ जाएगी या घट जाएगी, मेरे favor में change हुआ है, कि मौसम ठंडा हो रहा है, मेरे favor में change हुआ है, मेरी demand जो है, बढ़ेगी या घटेगी, बढ़ जाएगी, हाया न, same prices पे, मेरी demand क्या करेगी, increase कर जाएगी, ऐसी अगर unfavorable changes आ जाजाए, गर्मी का मौसम आ जाए, तो लोग क्या करेंगे, सर्दी के कपड़े नहीं खरी देंगे, तो same ही prices पे क्या हो जाएगा, लोग अब कम quantity demand करने लग जाएगी, unfavorable changes में क्या होगा, demand कम हो जाएगी, inward shift आ जाएगा, decrease कर जाएगी, और अगर favorable changes आएगे, तो outward shift आएगा, demand increase कर जाएगी, बोलो बात समझ में आ गई, हाया न, अब तो बिल्कुल समझ में आ रहा है topic, simple हो गया हमारे लिए, बोलो, ये क्या था हमारे पास, ये था हमारा topic, theory of demand का, hopefully हमें चीज़े बिल्कुल clear होई होगी, ऐसे, आप और भी कुछ points ढूँन सकते हो, और भी कुछ effects ढूँन सकते हो, जिनका demand पे impact पड़ेगा, and then उसको study करके चीज़ों को समझ सकते हो, मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए, keep practicing, keep learning, chapters पढ़िए, back exercises वगेरा करिए, practice करते जाईए, and कोई भी doubts होते हैं, कोई भी queries होते हैं, तो हमारे पास आजाईए, comment section में drop कीजिए, description में दिएगा channel, पर आप हमसे contact कर सकते हैं, मिलेंगे नए videos के साथ, जल्दी, तब तक के लि have a good day